Hassan needs to look inside the passengers' bags to investigate what the mysterious organic material might be.
तो गाइस ट्रैवल से रिलेटेड तीन इंपॉर्टेंट खबर सामने आ रही है। तीनों अपडेट के ऊपर आपसे बात करने वाला हूं। दो तीन मिनट का video है, लास्ट तक जरूर देखना ताकि आपको पूरी जानकारी मिले। तो चलिए स्टार्ट करता हूं, बताता हूं अपडेट के बारे में। तो पहला जो अपडेट है, लगेज बैग से रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर सामने आ रही है, क्योंकि ये जो एयरपोर्ट अथॉरिटी यानी बेसिकली इंडियन एयरपोर्ट जैसे दिल्ली एयरपोर्ट है, मुंबई एयरपोर्ट है और भी जितने भी बेंगलोर है, चेन्नई है, ये सारे एयरपोर्ट अथॉरिटी ने फिर से यात्रियों को मेमोराइज़ कराया है और बताया, क्योंकि ये लॉ पहले से है कि अगर आप कोई भी आपका सामान खो जाता है एयरपोर्ट पे या आपका सामान भुला जाता है, बहुत सारे जो लगेज है वो flight से छूट भी जाता है, यानी आप ट्रैवल करने वाले थे, लगेज जो flight के अंदर जगह नहीं है तो आपका लगेज दूसरी flight से लेके आता है, तो आपको एक दिन बाद दो दिन बाद भी मिल सकता है। तो इससे रिलेटेड एक नया अपडेट आया है और इसमें बताया गया है कि आपका कोई भी सामान आपको तीन महीने का मोहलत दिया जाएगा, यानी तीन महीने तक का आपको टाइम दिया जाएगा। उस टाइम के तहत अगर आप अपने लगेज बैग के लेने के लिए आप एयरपोर्ट पे नहीं आओगे तो फिर आपका जो लगेज बैग है वो आपको वहाँ से सेल कर दिया जाएगा, यानी वो जो एयरपोर्ट का सामान गवर्नमेंट के अंडर में हो जाएगी और उसको बोली लगाया जाता है ऐसे सामानों को, जो भी चाहे वो आदमी ले सकता है। तो आपका कोई भी सामान वहाँ पे अगर एयरपोर्ट में खो जाता है, भुला जाता है, तो आपके पास तीन महीने का टाइम रहेगा, वहाँ पे काउंटर बना रहेगा अलग, जाकर आप वहाँ पे क्लेम कर सकते हो। तीन महीने के बाद जाओगे तो ये सब चीज़ आपको नहीं मिलेगी। तो इस बात का लाजिम ख्याल रखें, क्योंकि एयरपोर्ट अथॉरिटी ने अपने सोशल मीडिया पे ये चीज़ डाली है, तो मैं सोचा आप लोग के साथ ये video शेयर करूँ। नीचे कमेंट सेक्शन में अपना राय ज़रूर लिखना, कोई सवाल है वो ज़रूर पूछना। दूसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट अपडेट है, आपने बिल्कुल सच पढ़ा है कि जब भी, क्योंकि बहुत सारे लोग इंडियन अदर कंट्री में जॉब करते हैं, जैसे सऊदी में, ओमान में, कतर में, बहरीन में, दुबई में, बेसिकली गल्फ़ कंट्री में, तो उनके जानने वाला अगर कोई रहता है एक गांव का, तो वो वहाँ से सामान कुछ देते हैं और यहाँ से या फिर ये छुट्टी खलास करके जाते हैं तो यहाँ से कुछ सामान लेकर जाते हैं। ये सब चीज़ आपको सोशल मीडिया पर ही ये सब चीज़ न्यूज़ मिलेगा। बड़े-बड़े न्यूज़ चैनल वाले ये सब चीज़ नहीं बना बताएंगे क्योंकि उनको टीआरपी नहीं मिलती है इसके कारण। तो इसमें बताया जा रहा है इस न्यूज़ में, ये न्यूज़ सीख है आपके साथ, नहीं तो आपके साथ भी इस तरह का प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि ये शख्स जो गया था गांव छुट्टी में, फिर छुट्टी काटने के बाद वो अपने कंट्री यानी सऊदी अरबिया काम करने के लिए वापस आ रहा था। बाद में उनके रिलेशन, जैसे गांव की एक भाभी थी, उन्होंने बोला अपने अपने हस्बैंड के लिए कुछ सामान देती हूँ, तो दो से ढाई किलो इनके पास सामान था और इन्होंने सामान दे दिया। ये शख्स सामान खोलकर देखा नहीं कि एक्चुअली इसके अंदर है क्या। तो यहाँ दिल्ली एयरपोर्ट पर तो इनके साथ इस तरह का कुछ हुआ नहीं, I don't know, इनको नहीं पकड़ा गया या छोड़ दिया गया। लेकिन जहाँ ये जा रहे थे, जिस कंट्री में जा रहे थे, वहाँ जाने के बाद पता चला इनके लगेज बैग स्कैनिंग किया तो मालूम चल रहा कि इसमें कुछ ऐसा अलीगल सामान है। तो वो खोला गया, निकाला गया तो पता चला आधा केजी तंबाकू है, बहुत सारे गुटखा, तिरंगा, इस तरह का चीज़ जो नशीली पदार्थ होते हैं वो बाहर निकाला गया। फिर उनको थोड़ा टाइम हिरासत में लिया गया, पूछताछ किया गया, पता चल रहा है ये शख्स बोल रहा है ये हमारा सामान नहीं है, लेकिन ये सामान आपके पास अगर निकला है तो आपको ही वो गिरफ्तारी होगी। तो वहाँ पे इनको थोड़ा टाइम के लिए गिरफ़्तार किया जाता है, जांच किया जाता है ये सारे सामान को। फिर बाद में पता चलता है कि इंडिया में इस तरह का, लेकिन आप इस मतलब ऐसे ही यूज करते हैं लोग, लेकिन वहाँ पे उनको परेशानी का सामना करना पड़ा। अब कितना जुर्माना लगाया गया क्या है इसके बारे में अभी तक कोई डिटेल नहीं है, लेकिन फ़िलहाल इनको हिरासत में लिया गया था। तो आप भी अगर ट्रैवल कर रहे हो या कोई आपको सामान दे रहा है तो पहले आप खुद से चेक कर लें कि एक्चुअली ये है क्या सामान। मैं बार बार बहुत बार न्यूज़ में बता चुका हूँ, बहुत बार इस तरह का अपडेट आते रहता है, क्योंकि हम लोग एक्टिव रहते हैं ये सब न्यूज़ पे, तो हम लोग को मालूम चलता है, फिर हम आपको बताते रहते हैं। क्योंकि पचास से साठ हज़ार हमारे जानने वाले कोई किसी न किसी के साथ इस तरह की घटना घटते रहता है। तो कहने का मतलब है ट्रैवल करने से पहले ये सब चीज़ रूल नियम जान ले, नहीं तो बहुत सारे लोग बोलेंगे कि नहीं ये गलत न्यूज़ है, फेक न्यूज़ है, झूठ न्यूज़ है। जब आपके साथ इस तरह का हरकत होगा तब एक्चुअली समझ में आएगा कि रियलिटी क्या है। तो मिलता हूँ नए अपडेट के साथ, नई जानकारी के साथ। जब तक जय हिंद।